सेहस से जुड़ी कुछ खास बातें जो आपके लिए काफी फाइदमन्द साबित होंगी आज किस दौर में हर वेक्टी अपने जीवन को बहतर बनाने में लगा हुआ है एक स्टूडन्ट जहां अपने एक्जाम्स में अच्छा करना चाहता है वहीं एक बिजनस्मैन अपने वेवसाय से मुनाफ़ा कमाना चाहता है साथ ही प्राइविट कमपनी में काम करने वाला वेक्टी अपने प्रोमोशन और नौकरी बचाने में लगा हुआ है इस भाग दोड़ और सफलता की जद्व जहत के बीच लोग अपनी सेहत को सबसे कम एहमियत देते हैं और उन्हें पता ही नहीं चलता कि वे कब, स्ट्रेस यानि की तनाओं की चपेट में आ जाते हैं माता पिता को बच्चों की भविश्य की फिक्र है तो हमारे यंग जेनेरेशन को अपनी पढ़ाई और करियर की फिक्र है कोई अपने पारिवारे कलह से परेशान है तो कोई अपने रिष्टों से संतुष्ट नहीं है और कुछ ऐसे हैं जो अपनी जॉब से परिशान है यानि कहने का मतलब है कि ज्यादतर लोग आज किस दौर में अपनी लाइफ टेंशन में बिदा रहे हैं तनाओं के अधिक परचाने से लोग कई प्रकार के मनोरोग से ग्रसित हो रहे हैं जिसमें चिंदा, हिस्टीरिया, डिप्रेशन, पैनिक, डिसॉर्डर आदी शामिल हैं तनाओं शरीर की वह स्थिती होती है जब हमारी लाइफ में अचानक कोई बदलाव आ जाता है जिससे हमारे शरीर में भावनात्मक और शारिरिक प्रतिक्रिया होती है जब हमारे शरीर को अच्छी तरह से आराम नहीं मिल पाता है तो हमारा मस्टिश्क ठक जाता है और ठका हुआ मस्टिश्क हमें स्ट्रेस की ओर ले जाता है इस कारण शरीर के हार्मोन का संदुलन बिगड़ जाता है और व्यक्ति दिप्रेशन में जाने लगता है वैसे तनाओं के कई सारे लक्षन भी होते हैं लेकिन हम आपको कुछ खास लक्षन बता रहे हैं जो किसी व्यक्ति के तनाओं में होनी की स्थिती को दर्शाता है नीत का गायब रहना पाचन क्रिया का धीमा हो जाना रक्त संचार का ठीक से ना होना वजन का अत्यदिक घटना या बढ़ना दिल का तीजी से धड़कते रहना अत्यदिक चिर्चरापन होना अचानक ब्लड प्रेशर हाई हो जाना या लो हो जाना ठकान महसूस करना मन अकसर उदास रहना सांसे अचानक तेज हो जाना अगर तनाओ को सही समय पर पहचान लिया जाए तो इससे निकलना काफी आसान हो जाता है आज हम आपको कुछ ऐसे ही आसान से टिप्स देंगे जिससे आपकी सारी टेंशन्स और स्ट्रेस मिन्टों में दूर हो जाएंगी मेडिटेशन स्ट्रेस तनाओ और टेंशन को दूर करने के लिए यह सबसे अच्छा उपाय है इसे करने के लिए हमेशा शांत जगह चुने और वहाँ बैठ कर ओम का जाप करें और उसके वाइब्रेशन को फील करें रोजाना शांत मन से मेडिटेशन करने से आप ना सिर्फ तनाओ से दूर रहेंगे बलकि सेहत बंदी रहेंगे गहरी सास ले जब भी आपको तनाओ टेंशन या स्ट्रेस हो तो ब्रेक लेकर अपनी सास पर ध्यान दे अपनी आखों को बंद करके एक हाथ को नाभी पर रखें इससे आपका स्ट्रेस कम होगा लोगों के साथ समय बिताएं लोग अकसर तनाओ या स्ट्रेस होने पर अकेला रहना ज्यादा पसंद करते हैं लेकिन इससे आपकी समस्या और भी बढ़ सकती है इसलिए लोगों से बातचीत करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ समय बिताएं ऐसा करने से आपको हलका महसूस होगा और एक ताकत अंदर से आएगी जिससे आपको अपनी समस्या का हल भी मिल सकता है डान्स करें स्ट्रेस को दूर करने के लिए यह एक सबसे अच्छा तरीका है इसे दूर करने के लिए अपने किसी फेवरिट गाने पर खुल कर डान्स करें ऐसा करने से आपका मूड फ्रेश हो जाएगा और आपको हलका महसूस होगा डान्स करने से आपके शरीम में स्फूर्ती आएगी पॉजिटिव सोच जनरेट होगी गाने सुने इसलिए जब भी आपको टेंशन हो तो पसंदीदा गाने जरूर सुने लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रहे कि आप दुखी करने वाले गाने बिलकुल न सुने खुल कर हसना खुल कर हसने से ना सिर्फ आपका स्ट्रेस दूर होता है बलकि आपके फेफडो और दिल के लिए भी काफी अच्छा है इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है हसने से दिमाग में इंडोमॉर्फिन केमिकल रिलीज होता है इससे आपका तनाव दूर होता है सही लाइस्टाइल चुने स्ट्रेस फ्री रहने के लिए सही लाइस्टाइल चुनना भी बहुत जरूर है इसलिए अपनी दिनचर्या को सही बनाए और समय पर उठने से लेकर हेल्दी डायेट रुटीन में शामिल करें सुबा उठने के बाद योग और व्यायाम जरूर करें पौश्टिक नाश्टा लेना बिलकुल न भूले इससे आप खुद को काफी एनरजेटिक महसूस करेंगे हमें उम्मीद है सेहत से जुड़ी ये जानकारिया आपको जरूर पसंदाई होंगी ऐसी ही और भी जानकारियों के लिए जुड़े रहें लाइसिटीज के साथ